प्यारे बच्चों, शुरू करते हैं आपके साथ आज का खेल जिसका नाम है दस का दम। पिछले दो एपिसोड में हमने सीखा graph based, diagram based question कैसे सॉल्व किया जाता है। ये मेरा फर्ज था कि कई बच्चे डायग्राम और ग्राफ के क्वेश्चन देख के घबरा जाते हैं, और आज कमिटमेंट करता हूं कि इस सफ़र के अंदर आप जो सीखेंगे यहाँ पर, आपका एग्जाम दो हज़ार चौबीस का हो NEET का, कि पच्चीस का हो कि छब्बीस का हो, आप कोई भी क्वेश्चन वहाँ पर ना तो छोड़ के आएंगे ना गलत करके आएंगे। ये मेरा कमिटमेंट है और कमिटमेंट हमेशा खुद से करना चाहिए और उसका दम भरना चाहिए। चलिए आज अपन स्टार्ट करते हैं वेटेज वाइज चैप्टर के क्वेश्चन का खेल। और इसमें बात करें तो फिजिक्स में ट्वेल्व का वेटेज हमेशा इलेवन से ज़्यादा होता है, और अगर देखें तो सिक्सटी फोर्टी का रेशियो चलता है। और उसमें भी सेक्शन है, सेक्शन बी जब से पैटर्न दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हुआ है उसमें सेक्शन बी में ट्वेल्व के क्वेश्चन नौ या दस आए हैं। अरे मुस्कुराओ, इसका मतलब अगर आपके इलेवन कमजोर है तो भी चिंता मत करो, सेक्शन बी में पंद्रह में से आराम से नौ दस क्वेश्चन कर सकते हो, और इलेवन इतनी घटिया भी नहीं होगी कि एक भी नहीं कर पाओ, यानी सेक्शन बी आपका तैयार हो रहा है। और अगर देखें तो सेक्शन बी के अंदर जो ट्वेल्व के वेटेज के हिसाब से स्कोरिंग सेक्शन है उसमें ज़्यादा स्कोरिंग है आपका मॉडर्न फिजिक्स। और वहाँ भी आज बात करें तो सबसे सिंपल जहाँ पे खेल चलता है इलेक्ट्रॉन फोटोन का, और दोनों का एक टॉपिक photoelectric effect और एक एक्सरे। ये दोनों चैप्टर कैसे हैं, आपस में उल्टे हैं। एक जगह photoelectric effect में फोटोन गिरते हैं और इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, एक्सरे में इलेक्ट्रॉन गिरते हैं और फोटोन निकलते हैं, लेकिन दोनों में नंबर का नंबर से कनेक्शन और एनर्जी का एनर्जी से कनेक्शन। अगर हम बात करें इंटेंसिटी की तो उसमें फोटोन की इंटेंसिटी की तो उसमें बात आती है फोटोन के नंबर की, और करंट की बात करें तो उसमें इलेक्ट्रॉन का नंबर आता है। और जब बात करें एनर्जी की तो जहां पे किसी फोटोन की एनर्जी है वहां न्यू आएगा, लैम्डा आएगा, वर्क फंक्शन के हिसाब से एनर्जी होगी, तो कुल मिला के जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा उसकी जो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम है वो डिपेंड इस पर करेगी। नंबर का कनेक्शन कभी भी एनर्जी से नहीं होगा एंड वाइस वर्सा। तो आप कोई भी क्वेश्चन आराम से कर सकते हैं। और जहां हम इसमें क्वेश्चन को न्यूमेरिकल देखें तो वहां पे एक ही इक्वेशन है आइंस्टीन की, उससे आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करें, बस यूनिट का ध्यान रखें, सब यूनिट जूल में चले या सब इलेक्ट्रॉन वोल्ट में चले, और फिर देखें प्रॉपर रूप से क्वेश्चन को जो दे रखा है उसमें क्या कांस्टेंट हमेशा चलते हैं। जब भी आप लिखेंगे एच न्यू को आगे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करेंगे, न्यू को सी अपॉन लैम्डा लिखेंगे, एस सी अपॉन ई बन गया। जब भी वर्क फंक्शन लिखेंगे एस न्यू जीरो, फिर S C upon lambda zero करेंगे, फिर कन्वर्ट करेंगे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में तो एच ऊपर सी नीचे ई लैम्डा जीरो हो गया। तो एस सी अपॉन ई हमेशा कॉमन चल रहा है। तो जब इसको सॉल्व करोगे तो इसमें शुरू से डेटा मत रखना, आप मुंह जबानी इसमें एस सी अपॉन ई को कई बार काट सकते हो, आगे मैं क्वेश्चन करूंगा तो आपको दिख जाएगा। चलिए देखते हैं ये दो टॉपिक photoelectric effect और एक्सरे पिछले तीन साल में इनका क्या रहा। <clears throat> सात पेपर हुए और उसमें हम देख रहे हैं इनका क्या वेटेज है, और उसके हिसाब से मुझे उम्मीद है इस बार दो हज़ार चौबीस में आपके इसमें दो से तीन क्वेश्चन पक्के आ रहे हैं। लास्ट टाइम एक्सरे का क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस आया था, हमें अलर्ट रहना चाहिए, कभी भी आ जाए, कोर्ट में जा नहीं सकते, इसलिए ईमानदारी से और समझदारी से हम एक्सरे को भी लेंगे थोड़ा सा, और ये हमारा कैसा क्वेश्चन खेल होता है शुरू करते हैं। आइए, Maximum kinetic energy of emitted photoelectrons in photoelectric effect. अभी आपसे जो बोला था साफ दिख रहा है, एनर्जी है तो डिपेंड करेगी वर्क फंक्शन पे, फ्रीक्वेंसी पर, वेवलेंथ पर, इंटेंसिटी पर नहीं। ओके नेक्स्ट, कोई भी न्यूमेरिकल है उसको आराम से पढ़ो, जहां पे फुल स्टॉप रुको और फिर देखो क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते कैसे खत्म होता है। इतनी एनर्जी का फोटोन गिरा, कैथोड पे गिरता है नो डाउट, इतनी एनर्जी का इलेक्ट्रॉन निकला, तो क्या रह गया work function five minus two, three electron volt. यहां तक तो हो गया, यहां तक हमारा वर्क फंक्शन निकल गया three electron volt. When photons of energy six electron volt incident on C, अब अगर सिक्स का गिराएंगे तो काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, मन में फॉर्मूला सोचते हुए जो कि मैक्सिमम होती है, no doubt three electron volt. और आपको मालूम इससे है कनेक्टेड स्टॉपिंग पोटेंशियल जो होता है नेगेटिव सेंस का। देखिए क्या बोलता है आगे, कई बार आप आगे चलोगे, एडवांस हो जाओगे, no photo electron will reach the anode A, इसका मतलब जो सोचा वही हो गया। अगर आपकी energy maximum three electron volt है तो स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या हो गया, थ्री वोल्ट। लेकिन इसका सेंस क्या होता है, नेगेटिव, क्योंकि ये एनोड पर हायर वैल्यू का negative potential with respect to cathode, इसलिए इसका नाम है स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो जल्दी में थ्री पे टिक मत कर देना, क्या होगा माइनस थ्री, क्योंकि सेंस क्या है नेगेटिव, इसीलिए मिस्टेक हो जाती है जल्दबाजी में। और बच्चे कई बार ऐसा क्वेश्चन इतना अच्छा सब आता है करने में और लेने के देने पड़ जाते हैं। नेक्स्ट, photoelectric effect के अंदर blue lights is capable of ejecting a photo electron. जैसे लाइट की बात करी, कलर की बात करी, एकदम खटाक से आपके दिमाग में आना चाहिए ये विबग्योर, बड़ा आसान। मालूम है आपको रेड का लैम्डा क्या होता है मैक्सिमम, और वायलेट का क्या होता है मिनिमम। और थ्रेशोल्ड में आप जानते हो अगर आपकी फ्रीक्वेंसी की वैल्यू एक सर्टेन फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा होनी चाहिए तो उल्टा कह दीजिए लैम्डा की वैल्यू एक लैम्डा जीरो से कम होनी चाहिए। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ एक थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। अब क्वेश्चन कह रहा है कि ब्लू लाइट इजेक्ट कर रही है but green light is not able to eject, इसका मतलब ग्रीन लाइट नहीं कर पा रही। अगर ग्रीन नहीं कर पा रही तो येलो भी नहीं कर पाएगी, ऑरेंज भी नहीं कर पाएगी, रेड भी नहीं कर पाएगी। इसका मतलब आगे इधर चलें तो इंडिगो कर सकती है, वायलेट कर सकती है। देखिए क्या पूछ रहे हैं, ejection of photo electrons also possible using light of colour. कौन सा हो सकता है, इंडिगो या वायलेट? रेड गलत, वायलेट ओके, ऑरेंज गलत, येलो गलत, यानी कि आंसर वायलेट। कितना simple tiny question, plain question. आगे बढ़े, Light describe by equation so and so, घबराओ मत, बस मन में देखो हाँ ये एक फ्रिक्वेंसी, ये भी एक फ्रिक्वेंसी, ये बड़ी फ्रिक्वेंसी है, फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी यानी कि फोटोन की एनर्जी ज़्यादा होगी, उससे निकलेगा इलेक्ट्रॉन, उसकी भी ज़्यादा होगी काइनेटिक एनर्जी। इसका मतलब ये वाला देगा आपको ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी का इलेक्ट्रॉन। आगे चलें, वर्क फंक्शन दे रखा है two electron volt, calculate the maximum kinetic energy of photo electron. ये वर्क फंक्शन हो गया। अब आपको मालूम है maximum kinetic energy K max लिख देते हैं, H nu minus work function. H nu में न्यू को लिख सकता हूं ओमेगा अपॉन टू पाई और work function two electron volt. ये आपका फाइव जीरो नौकरी हो गई क्या, सॉरी सॉरी सॉरी, ये क्या हो रहा है। अब आप चाहें तो कैलकुलेशन चालू कर दें। H six point six two ten की पावर माइनस थर्टी फोर, omega लेंगे बड़ी वैल्यू एट इंटू टेन की power fifteen upon two pi minus two electron volt. Electron volt में कन्वर्ट करके नीचे डिवाइड करूंगा one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन से। क्या हो गया, ऊपर जाके नाइनटीन जोड़ा फिफ्टीन में, ये हो गया थर्टी फोर, ये प्लस थर्टी फोर से minus thirty four cancel, six point six two into eight upon two pi into one point six minus two electron volt. अब जरा देखिए सोलह पंचासी ये पाँच हो गया, ये सिक्स पॉइंट सिक्स टू है, ये टू पाई है। टू पाई मतलब एक तरह से अगर बोलें तो थ्री पॉइंट वन फोर का double six point two eight और ये फाइव, ये है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये no doubt more than one है, इसका मतलब ये वैल्यू मोर देन फाइव है और यहाँ माइनस हो रहा है टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। बस ऐसे करना चाहिए थोड़ी सी स्मार्टनेस से कैलकुलेशन। अगर ये वैल्यू फाइव होती तो डिफरेंस होता थ्री, लेकिन ये फाइव से ज़्यादा है यानी कि ये डिफरेंस होना चाहिए थ्री से ज़्यादा। तो आपका जवाब देखना चाहिए चार ऑप्शन में थ्री से ज़्यादा कौन है। गलत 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 आंसर। आया समझ स्मार्टनेस का तरीका, थोड़ा सा करना चाहिए ऐसे। तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव, इसको मैंने पहले से क्यों कर रखा है ताकि आपको बताना है कि यहाँ पे फालतू में टाइम वेस्ट होता है, क्या क्या चीज़ बाद में कटने वाली है, क्या चीज़ कॉमन होती है वो हटने वाली है। जरा क्वेश्चन को देखें फिर आपको लगेगा कि आपको वहाँ पर एग्जाम इसको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कई बार हम स्टेप लगाते रहते हैं, बाद में लगता है इसको अगर ढंग से देखें ये सब तो कटने वाले थे तो अपना टाइम बच सकता था। क्वेश्चन देखते हैं, cut off potential for a metal surface for light of wavelength lambda one, lambda two, lambda three are V one, V two, V three.
V one V two V three दे रखे हैं ए पी में। जब भी बात की जाए तो पहले देखो फिजिक्स के हिसाब से पूरे फिजिक्स में लैम्डा और वी हमेशा उल्टे चलते हैं, इसलिए अगर V one V two V three A P में होंगे तो मैं यही बोल देता हूं कि lambda one lambda two lambda three H P में होंगे, क्योंकि एच पी ए पी की उल्टी सीरीज होती है। तो मेरा आंसर तो हो गया सेम नहीं, वन नहीं, टू नहीं, मेरा आंसर हो गया एच पी। अब ये कैसे आया यार, इसको देखोगे तो पूरा मैं कर रहा हूं सॉल्व, लेकिन आपको लगा क्या क्या चीज कैंसिल होगी तो मैं वहां से जवाब दिखा सकता हूं इस जगह से। आपके फिजिक्स से आपको मालूम V S is equal to S C upon E lambda minus S C upon E lambda zero, ये हमेशा वही रहेगा। अब बस नंबरिंग में lambda one V one, lambda two V two, lambda three V three, लेकिन ये तीनों आपस में क्या है, ए पी में है। इसका आप कह सकते हो two V two is equal to V one plus V three. अब मैं यहां से स्टार्ट करूंगा two V two is equal to V one plus V three, ये मैथमेटिक्स की बात हल्की सी आई। अब मुझे करना क्या है, जब मैं इनको लिख रहा हूं तीनों को, ये लिख दिया मैंने, ये तीन लाइन लग गई। अब इसको उठा के रखूं, इसको टू we to करूंगा तो मुझे मालूम है यहाँ पे टू आएगा, यहाँ टू आएगा, लेकिन ये दोनों जुड़ेंगे ये भी टू हो जाएंगे तो उससे कैंसिल हो जाएगा। इधर जाएगा टू अपॉन लैम्डा टू, इधर जाएगा वन अपॉन लैम्डा वन, इधर आएगा वन अपॉन लैम्डा थ्री, जोड़ने से आ जाएगा सीधे टू अपॉन लैम्डा टू। तो मैं यही बोल सकता था कि जब इसको मैं कर रहा हूं तो lambda one V one, lambda two V two, lambda three V three, हर में चीज कॉमन चल रही वर्क फंक्शन। जब इसको मैं बीच वाले को टू we to करूंगा तो यहाँ टू और यहाँ पे टू हो जाएगा, लेकिन इन दोनों को जोड़ूंगा we one we three में तो ये दो बार दो बार जुड़ेगा तो वो उससे कैंसिल हो जाएगा, तो सीधा आ जाएगा two upon lambda two one upon lambda one plus one upon lambda three के सम के बराबर। इसका मतलब एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन जिसको आप सीधे यहां से बोल सकते थे कि हमारा आंसर होगा harmonic progression. Make it important. Light with an average flux of this, मालूम नहीं एवरेज फ्लक्स क्या होता है, लेकिन ये देख रहा हूं कि वॉट होता है पावर की यूनिट और नीचे चल रहा है area. Falls on a non reflecting surface of normal incidence having surface area, जहां बस फुल स्टॉप रुक जाओ। अगर इसको इससे मल्टीप्लाई कर दूं तो ये आ जाएगा वॉट, इसका मतलब इनको मल्टीप्लाई किया तो मेरा पावर आ गया जवाब कितना, फोर हंड्रेड। देख रहे हो twenty two twenty. The energy received by the surface during time span of one minute, energy क्या होती है, पावर इंटू टाइम। पावर आ गया था फोर हंड्रेड और टाइम वन मिनट का मतलब sixty seconds, twenty four into ten की power three, no doubt free joule, है ना स्मार्ट तरीका। Next, a monochromatic source of light operating इतने पावर पर एमिट्स इतने फोटॉन्स पर सेकेंड। क्या पूछा है, वेवलेंथ ऑफ लाइट, सीधे आपको मालूम है, कर सकते हो नो डाउट, लेकिन मैं अगर फॉर्मूला डालता तो डायरेक्ट भी आप कर सकते हो, लेकिन मैं बना रहा हूँ, मुझे फॉर्मूला नहीं मालूम, तो मैं बोलूँगा ये मेरे जूल पर सेकेंड है, ये मेरे फोटॉन्स पर सेकेंड है, और एच न्यू का मतलब होता है एक फोटोन की एनर्जी, तो बोलूँगा Joule per photon into multiply कर दो photons per second, four into ten की पावर ट्वेंटी फोटोन्स पर सेकेंड। क्या बना, फोटोन से फोटोन गया तो जूल पर सेकेंड, और जूल पर सेकेंड का मतलब हो गया क्या, वॉट, और यानी पावर। वो पावर क्या दे रखी है आपको, two hundred watt, two hundred h nu निकालना lambda, C upon lambda, four into ten की पावर ट्वेंटी। अब आराम से आप लैम्डा को कैलकुलेट कर सकते हैं। एच सी की वैल्यू रख देंगे तो लैम्डा is equal to हो जाएगा एच सी और नीचे आ जाएगा टू हंड्रेड और फोर इंटू टेन की पावर ट्वेंटी। सॉल्व कर लीजिए, ये हो गया आपका six point six two into ten की power minus thirty four, C three into ten की power eight, four into ten की power twenty upon two hundred को लिख दिया टू इंटू टेन का टू। पहले पावर सॉल्व कर लें, ये आपका हुआ एटीन, एटीन एट, ये हो गया आपका ट्वेंटी सिक्स, और ट्वेंटी सिक्स से अगर थर्टी फोर गया तो हो गया माइनस एट, यानी six point six two into three, ये इंटीजर साथ देता हूँ, फोर टेन की power minus eight upon two, two two ज़ा three two six, six point six two into six into ten की पावर माइनस एट, मीटर चल रहा है, लैम्डा निकाल रहे हैं, बारह छत्तीस थर्टी सैंतीस, thirty nine point seven two into ten की पावर माइनस एट मीटर। यानी कि हम इसको अगर आंसर देखें नैनोमीटर में तो ये हो जाएगा three ninety seven point two nanometre, यानी लगभग फोर हंड्रेड नैनोमीटर। और डायरेक्ट आपको फॉर्मूला फॉर्मूला मालूम उससे कर सकते हो। <clears throat> Sorry, When the energy of incident radiation increased by twenty percent, the kinetic energy photoelectrons emitted from metal surface increased from zero point five to zero point eight. रुक जाइए, हमको मालूम है अगर उल्टा लिखे total photo energy is equal to kinetic energy maximum plus work function. Start कर दो, पहले एच न्यू के हिसाब से एनर्जी क्या आती है point five plus work function number one. अब इसको ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज कर दिया यानी one point two h nu, point eight हो गई वर्क फंक्शन। सेम इन दोनों से सॉल्व करना है, निकालना क्या है, वर्क फंक्शन ऑफ मेटल। इसका मतलब मैं यहाँ से एच न्यू की वैल्यू यहाँ रख दूँ तो एच न्यू गायब हो जाएगा और वर्क फंक्शन आ जाएगा। क्या आएगा, One point two H nu की जगह point five plus work function, point eight plus work function. One point two ये तो गया पॉइंट सिक्स हो गया, plus one point two phi naught ये हो गया point eight plus phi naught, इधर गया तो ये हो गया पॉइंट टू फाइव not, इधर हुआ point eight minus point six point two, यानी कि फाइव not work function हो गया वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। घुमा फिरा के कितना इजी आंसर आया, लेकिन एक अच्छी प्रैक्टिस। नेक्स्ट, यहाँ पर मैंने पहले से क्यों सॉल्व कर रखा है भी आपको समझा दूंगा, ये भी आप मुंह जबानी कर सकते हो कैसे। Metallic surface, wavelength lambda incident, stopping potential three V naught, okay, ये हमारा कह दीजिए लैम्डा के लिए three V naught, no doubt आपने वेवलेंथ के हिसाब से टू लैम्डा कर दिया, नो डाउट फ्रीक्वेंसी के हिसाब से अब वेवलेंथ बढ़ रहा है यानी कि एनर्जी कम हो रही, तो स्टॉपिंग भी जीरो हो गया। सीधी सी बात है कि जो वेवलेंथ पूछा रहा थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, वो टू लैम्डा से भी ज़्यादा होगा और लैम्डा से भी ज़्यादा होगा। इसका मतलब ये दो आंसर तो फेल हो गए, लैम्डा बाई फोर और लैम्डा बाई सिक्स। अब मेरा आंसर है तो फोर लैम्डा या सिक्स लैम्डा। करना क्या है, बिल्कुल वैसे ही स्टेप आपका वो तरीका, जब लैम्डा था तो थ्री we not रख दिया, जब टू लैम्डा हुआ ये ध्यान रखना तो we not तो भी रख दिया, दो इक्वेशन बन गई। हर बार अपन सॉल्व कर रहे हैं, देख रहे हैं ये चीज़ कॉमन रहती है, कभी मल्टीपल जो भी आ रहा है। अगेन मुझे यहाँ से निकालना है लैम्डा जीरो, तो मैं we not की वैल्यू को यहाँ रख दूंगा। We not की वैल्यू को उठा के रखा, ये पूरा ब्रैकेट बना के रखा, ये रखा। जब भी आप रखते हो S C S C S C S C cancel होना है, नीचे ई ई ई कैंसिल होना है। अब इधर जाओ तो बस मल्टीपल देखो, नीचे वन अपॉन लैम्डा, यहाँ वन अपॉन लैम्डा जीरो, लेकिन मल्टीपल थ्री बाई टू यानी डेढ़, यहाँ पे कितना एक, डेढ़ में से एक गया तो आधा। इधर आपके पास कितना है तीन, इधर कितना है आपके पास, ये डेढ़ है, ये एक है तो आधा, ये तीन है और ये एक है तो दो, यानी कि यहाँ तो डेढ़ का तो हिसाब से लैम्डा रह गया वन बाई टू लैम्डा, और यहाँ पर थ्री जाके उधर तो टू अपॉन लैम्डा जीरो, तो lambda zero is equal to four lambda. अब इसको मैं मुंह जबानी कैसे करता, मैं यहां से इसको देख लेता कि मल्टीपल क्या चल रहा है। जब ये थ्री इसमें जाएगा तो थ्री बाई टू, उधर चल रहा है वन बाई टू, यानी कि रह गया वन बाई टू लैम्डा। इधर आपके पास <clears throat> three lambda by zero, इधर वन बाई लैम्डा जीरो, तो टू लैम्डा बाई जीरो। Finally जवाब ठीक है, नीचे चल रहा है लेकिन मल्टीपल वन बाई टू, उधर टू, तो टू इंटू टू फोर। तो मुंह जबानी भी कर सकते थे, इसी फॉर्मूले को देख के कर सकते थे। तो इतना जगह कैलकुलेशन करने के लिए स्पेस भी नहीं लगता और टाइम भी नहीं लगता, इसलिए मैंने इसको ऐसे सॉल्व करके दिखाया है। अब एग्जाम में इन दो को फेल करके आराम से वहां से कर सकते हो कि वो फोर आएगा कि सिक्स आएगा। लास्ट क्वेश्चन आज का, दस कदम।
The minimum wavelength of X-ray produced by electron, क्यों दिखाया यहाँ पर? ये वो क्वेश्चन लास्ट ईयर का था, बच्चों ने इसको जल्दी में माना डी ब्रॉगली वेवलेंथ, और डी ब्रॉगली वेवलेंथ के हिसाब से गलती में जल्दी में ये ठीक करके आ गए वन अपॉन रूट we, जबकि एक्सरे के लिए lambda minimum is proportional to one upon V. ध्यान रखें, कोई भी डी ब्रॉगली वेवलेंथ की बात होती है चार्ज पार्टिकल की तो proportional to one upon root V, जबकि एक्सरे के लिए जहां वो x ray continuous x ray है, cut off wavelength, lambda minimum proportional to one upon V. यहाँ पे बात खत्म हुई आज का दस का कदम। आज इस टॉपिक में देख रहे हैं कहीं भी सिली मिस्टेक हो सकती है, तो बस कमिटमेंट करो, सिली मिस्टेक नहीं होनी चाहिए और कमिटमेंट खुद से होना चाहिए। तो बस आज का मेरा गुरु मंत्र यही है कि कमिटमेंट हमेशा खुद से करो और दम भर के करो और उसको हासिल करके दम भरो। ऑल the best, फिर कमाल देखो।